Hello guys and welcome to my YouTube channel Facebook Guru. दोस्तों, यह वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होने वाली है। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके भी instagram में रील देखते time this reel is unavailable का ऑप्शन देखने को मिल रहा है तो आप जो है इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। हंड्रेड परसेंट मैं आपको वर्किंग ट्रिक बताने वाला हूँ। अगर इस ट्रिक को आप फॉलो करते हैं हंड्रेड परसेंट आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। सबसे पहले आप अपने instagram को ओपन कर लीजिए। instagram को ओपन करने के बाद दोस्तों आप राइट साइड कॉर्नर में अपने प्रोफाइल पे क्लिक करके आप अपने प्रोफाइल पे चले आइए। इसके बाद राइट साइड ऊपर की तरफ कॉर्नर में थ्री लाइन पे क्लिक करते हो, यहाँ पे एक ऑप्शन शो होता है सेटिंग एंड प्राइवेसी नाम से। आपको सेटिंग एंड प्राइवेसी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके स्क्रीन पे कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पे स्लाइड करके यहाँ पे आपको नीचे आना है। Data usage and mobile media quality का ऑप्शन मिलता है, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे दोस्तों आपके स्क्रीन पे एक ऑप्शन शो होगा डाटा सेवर का। अगर ये ऑप्शन आपके फ़ोन में डाटा सेवर का ऑन है तो इसको आप लोग बंद कर दीजिए, इसको आप लोग ज़रूर बंद कर दीजिए। इसके बाद और कुछ सेटिंग हम करेंगे, जैसे कि यहाँ पे आ जाएंगे अपने होम स्क्रीन पे। होम स्क्रीन पे आने के बाद एक काम आपको करना है, प्ले स्टोर यहाँ पे ओपन करना है और यहाँ पे instagram आपको सर्च करना है। और ये देख सकते हैं अभी अपडेट नहीं मांग रहा है, इस पर हम दोबारा क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये अपडेट मांग रहा है, क्योंकि इसे हम जो अपडेट कर देंगे। तो आप लोग चेक कर लीजिए, अगर अपडेट आया है तो आप लोग पहले इसको अपडेट कर दीजिए। इसके बाद अगर आपके फ़ोन में प्रॉब्लम सॉल्व ना हो तो लास्ट ट्रिक है दोस्तों, ये लास्ट ट्रिक है, ये तभी ट्राई करेंगे जब वर्क नहीं करेंगी सारी ट्रिक। लॉन्ग प्रेस करेंगे instagram पे, ऐप इन्फो का ऑप्शन शो होगा, ऐप इन्फो के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप लोगों के स्क्रीन पे कुछ ऐसा इंटरफेस शो होगा। दोस्तों ये लास्ट ट्रिक है, तभी आप यूज करेंगे जब आपके फ़ोन में वो दोनों ट्रिक काम ना करें। अब इसके बाद यहाँ पे स्टोरेज एंड कैच का ऑप्शन मिलता है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप लोगों को राइट साइड क्लियर कैच का ऑप्शन मिलता है, क्लियर कैच पर क्लिक करके क्लियर कैच कर देना है। इसके बाद लेफ्ट साइड में क्लियर स्टोरेज है, इस पर क्लिक करके क्लियर स्टोरेज कर देंगे। लेकिन दोस्तों ध्यान रहे, जब भी तभी आप क्लियर स्टोरेज अगर कर देते हो तो आपका जो है instagram लॉगआउट हो जाएगा, फिर से आपको लॉगिन करना पड़ेगा। इसलिए पासवर्ड वगैरह आप लोग याद कर लीजिएगा, आपका पासवर्ड आपको पता रहना चाहिए क्योंकि दोबारा लॉगिन करना पड़ेगा, या आप फॉरगेट पासवर्ड करके आप लॉगिन कर सकते हैं। लेकिन जब अगर आप यहाँ पे ये कर देते हो हंड्रेड परसेंट आपकी प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी।